जॉनी डेप और ऐंबर हर्ड के केस का फैसला आ गया है। जॉनी डेप केस जीत गए हैं और एम्बर हर्ड को 10.5 मिलियन की जो रकम है वो जॉनी डेप को देनी पड़ेगी। उनके ऊपर जुर्माना पंद्रह मिलियन डॉलर का लगा, लेकिन साढ़े दस मिलियन ही उनको देने पड़ेंगे। ऐसा क्यों है और इस फैसले का क्या मतलब है और ये एक लैंडमार्क जजमेंट क्यों कहा जा सकता है पूरा केस, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं Indian Popular Code पे और मैं हूं आपका दोस्त अनिमेश। तो सबसे पहली चीज़, जब केस का फैसला आ जाता है तो बहुत सारी चीज़ें जिनके ऊपर हम अंदाज़ा लगा रहे थे कि ऐसा हो सकता है, हो सकता है, उन सारी चीज़ों पे फिर खुल के बात की जा सकती है। तो सबसे पहली जो चीज़ थी इस केस की जिसने एम्बर हर्ड के खिलाफ काम किया, वो था उनके लगाए गए आरोपों की जो भयावहता थी वो बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने जिस तरह की बात की कि उनके ऊपर जो जैसे दोनों उंगलियों में अंगूठियां पहने थे जॉनी डेप और बुरी तरह से उनको पीटा, कई घूंसे मारे और पसलियाँ उनके चोट लगी, उनको कांच ज़मीन पे पड़ा हुआ था उससे बाल पकड़ के घसीटते हुए ले गए और टूटी हुई बोतल से उनको सेक्सुअली असॉल्ट किया। इन सारी चीज़ों में सच्चाई नहीं नज़र आती क्योंकि उसके बाद जितना उन्होंने बताया, इस तरह के केसेस जैसे निर्भया के कांड था, इस तरह के और दूसरे केसेस थे, उसमें बहुत ज़्यादा मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। कांच की बोतल से असॉल्ट करना या क्या कहते हैं अनगिनत घूंसे चेहरे पे मारना, उसके बाद आदमी को हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा, उसके साथ बहुत सारी समस्याएं हो जाएंगी, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी इंसान की। तो वो उनके उसमें नहीं दिख रहा था। उनके ऊपर कुछ खरोचे कुछ हैं जो उन्होंने फ़ोटो दिखाई, कुछ एक निशान दिखाए, लेकिन वो सारे निशान इस तरह के नहीं थे कि जिस लेवल का वो असॉल्ट बता रही थी। दूसरी चीज़ जो इन्होंने जिस चीज़ ने उसके उनके खिलाफ काम किया वो था ऑनलाइन वर्जन जो उस आर्टिकल का था उसकी हेडलाइन ने। एम्बर हर्ड के केस में तो ज्यूरी ने एक सवाल पूछा था पूरा केस ख़त्म होने के बाद, क्या पूरे आर्टिकल को एक डेफेमेटरी चीज़ मानी जाए, एक मानहानि का मामला माना जाए, या सिर्फ हेडलाइन की हेडिंग को ही माना जाए। जो इनके वकील थे जॉनी डेप के, उन्होंने कहा हेडिंग से उन्हें आपत्ति है अलग से, और एम्बर हर्ड ने उस हेडिंग को ट्विटर पर पोस्ट किया, उस आर्टिकल को पोस्ट किया। अगर किसी ने वो आर्टिकल नहीं भी पढ़ा हो, सिर्फ हेडिंग पढ़ के ही वो ये मान सकता है कि जॉनी डेप ने उनके ऊपर सेक्सुअल असॉल्ट किया। सेक्सुअल असॉल्ट का केस उनका कभी था नहीं और वो केस जाहिर सी बात है झूठे आरोप पाए गए और ये आरोप झूठा हो गया कि एम्बर हर्ड ने ऐसी चीज़ को ट्वीट किया जो कोर्ट से नहीं हो। एम्बर हर्ड को डोमेस्टिक वायलेंस का रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर ज़रूर मिला था और एम्बर हर्ड के वकील बार बार कह रहे थे कि एक बार भी अगर वो उन्होंने कुछ किया है, अगर वो चिल्लाए हैं, अगर वो उन्होंने सामान तोड़ा है, सामान फेंका है जॉनी डेप ने, तो भी वो डोमेस्टिक वायलेंस का केस बन जाता है, वो स्टेटमेंट सही साबित होता है। लेकिन जो उसकी हेडलाइन थी आर्टिकल की, उसमें सेक्सुअल वायलेंस लिखा हुआ था, डोमेस्टिक वायलेंस नहीं लिखा हुआ था, और उस सेक्सुअल वायलेंस का कोई मामला जॉनी डेप के खिलाफ नहीं था। तो ये एक झूठा स्टेटमेंट एम्बर हर्ड ने कोट किया सिर्फ एक शब्द की वजह से, पर भारतीय मुद्रा में 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा का जुर्माना लग गया। और वो ये तर्क भी दे रहे थे कि इस आर्टिकल को हमने पब्लिश नहीं किया, इसकी हेडलाइन को हमने पब्लिश नहीं किया, लेकिन जो उन्होंने ट्वीट किया था उसमें ऊपर लिखा था कि मैंने ये लिखा है, और उसके बाद अगर आप वो आर्टिकल की हेडलाइन भी पब्लिश कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपके लिखे हुए के ऊपर जो आर्टिकल की हेडलाइन लगाई गई है आप उससे बुरी तरह से सहमत हैं। जो चीज़ उनके खिलाफ गई वो थी उनके गवाह। ऐंबर हर्ड के गवाह पेड एक्सपर्ट थे, उनको पैसे दे के लाया गया था। उन्होंने बहुत सारे तथ्यों को सुनी सुनाई बातों के आधार पर कोर्ट में पेश करने की कोशिश की, जिसके ऊपर बार बार एक ऑब्जेक्शन हो रहा था हियर से। अगर आपने ये ट्रायल देखा तो बार बार हियर से कहा जाता है, इसका मतलब यही है कि सुनी सुनाई बातों के आधार पर बात कही जा रही है, तथ्य नहीं है। सबसे आखिरी और सबसे अहम चीज़ जो ऐंबर हर्ड के खिलाफ गई वो है कि जब आपके खिलाफ मुकदमा चल रहा है, आपके खिलाफ अगर आपने जानबूझकर एक कोई बड़ा झूठा तथ्य गढ़ा तो कई बार ये मान लिया जाता है कि आपने बाकी तथ्य भी झूठे गढ़े होंगे या आप पूरी कहानी जिन तथ्यों को साबित नहीं किया जा सकता है, दो चीज़ें होती हैं, कुछ चीज़ों को साबित किया जा सकता है, कुछ चीज़ों को साबित नहीं किया जा सकता है। तो मान लीजिए एक चीज़ जिसको साबित किया जा सकता है वो आपने झूठी कहानी गढ़ के सामने रखी, तो जिन चीज़ों को साबित नहीं किया जा सकता है वो मान ली जाती हैं कि वो भी झूठी थी, आपने झूठा मामला बनाया। तो ऐंबर हर्ड ने कुछ चीज़ें बिल्कुल झूठी की, जैसे उन्होंने जो सात मिलियन डॉलर दान करने की बात की थी वो झूठ निकली। उनकी फ़ोटो, उन्होंने एक फ़ोटो के बारे में कहा कि ये दो अलग अलग फ़ोटो हैं, दो अलग अलग समय पर खींची गई हैं। उन दोनों फ़ोटो के खींचे जाने का समय एक था, फ़ोटो का नाम एक था, फ़ोटो बिल्कुल एक जैसी थी, बस एक फ़ोटो में चोट दिख रही थी और एक फ़ोटो में चोट नहीं दिख रही थी। अब ऐंबर हर्ड को जो क्रॉस एग्जामिन कर रही थी, जो जॉनी डेप की वकील थी कैमिली वेस्कस, उन्होंने कहा कि ये जो आ, फ़ोटो है ये एक ही फ़ोटो को आपने फोटोशॉप करके दूसरी फ़ोटो में चोट दिखाई है, क्योंकि दोनों फ़ोटो एक ही समय पर एक ही सेकंड में खींची गई हैं, दोनों में बाल एक ही जगह पर है, हर चीज़ एक ही जगह पर, और एक आदमी एक ही सेकंड में दो अलग अलग जगहों पर दो फोटो नहीं खिंचवा सकता है, ना खींच सकता है। तो अगर आपने चोट की झूठी फ़ोटो बनाकर लोगों को दिखाया आपके ऊपर मारपीट और वो असॉल्ट हुआ था, तो और वो फ़ोटो झूठी साबित होती है, वो सबूत झूठा साबित होता है, तो फिर इसका मतलब ये है कि बाकी सारे सबूत भी झूठे होंगे। और जो कहानियाँ वो ऐंबर हर्ड बाकी कहानियाँ जो सुना रही थी उनके पक्ष में उनके पास ना कोई फ़ोटो थी, ना कोई वीडियो था, ना कोई सबूत था। हालांकि ऐंबर हर्ड ने बहुत सारे सबूत इकट्ठे करके रखे थे, बहुत सारी फ़ोटो खींच के रखी थी, लेकिन जहां पर एक्चुअल असॉल्ट की वो बात कर रही थी उनसे जुड़े हुए उनके पास कोई भी सबूत, कोई भी फ़ोटो, कोई भी वीडियो पेश करने के लिए कोर्ट में नहीं थे। सारी चीज़ें आगे पीछे की थी। इसके अलावा उन्होंने एक ही तोड़फोड़ की, एक ही सामान फेंकने की फ़ोटो को आ, दो जगह अलग अलग जगह लगा दिया कि दो अलग अलग बार ये हुआ। तो इस तरह के जो फर्जी सबूत उन्होंने बनाए, और यही होता है कि कोर्ट में आरोप लगाना बहुत आसान है, आप कुछ भी बयान में लिख दीजिए, लेकिन जब आप उसको साबित करने जाते हैं तो आपको एक एक चीज़ को अच्छी तरह से साबित करना पड़ता है, और अगर आप नहीं साबित करते तो आपके ऊपर वो बैकफायर कर सकता है। यही ऐंबर हर्ड के साथ में हुआ, वो केस हार गई। उनकी कुल संपत्ति बताई जाती है कि आठ मिलियन डॉलर है, जो अभी तक उनकी कुल जमा संपत्ति है वो आठ मिलियन डॉलर है। उनको ऊपर पंद्रह मिलियन डॉलर का फ़ाइन लगा, जिसमें से दस मिलियन डॉलर डेफिनेटिव फ़ाइन है, पाँच मिलियन डॉलर का पनिशेटिव फाइन है। इन दोनों में अंतर क्या है? उनका जो डेफेमेशन है, जॉनी डेप का की मान हानि हुई है, नुकसान हुआ है, उसके ऊपर दस मिलियन डॉलर का जुर्माना है और पाँच मिलियन डॉलर का जुर्माना इस बात पे लगाया गया कि जो उन्होंने झूठे सबूत दिए, झूठ बोला, कोर्ट में झूठे दस्तावेज पेश किए, ऐसा वो दोबारा ना करें या ऐसा करने की जो सज़ा है इसके चलते उनके ऊपर पाँच मिलियन डॉलर का फाइन लगा। ये फाइन जो वर्जीनिया कोर्ट की क्षमता थी, हर कोर्ट की क्षमता होती है कि ज्यूरी कितना फाइन लगा सकती है, इससे ज़्यादा थी तो उसको घटा के साढ़े तीन लाख डॉलर कर दिया गया, यानी पचास लाख डॉलर से घटा के सिर्फ साढ़े तीन लाख डॉलर कर दिया गया। अब ऐंबर हर्ड के सामने दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो एम्बर हर्ड अपनी सारी संपत्ति बेचकर ये फाइन भरे और जॉनी डेप को ये सारी रकम दे। दूसरी चीज़, क्योंकि दस में पॉइंट पाँच मिलियन नहीं, साढ़े दस मिलियन डॉलर में से दो million dollar Johnny Depp Amber Heard को वापस देंगे, तो वो एक और जो मुकदमा चल रहा था जिसमें उनके खिलाफ जॉनी डेप के वकील ने कुछ बातें कही थी, उसमें जॉनी डेप को दो मिलियन डॉलर देने पड़ेंगे। जॉनी डेप ने भी शराब के नशे में गालियां बकी हैं और कुछ चीज़ें की हैं, उसके चलते उनको दो मिलियन डॉलर, तो साढ़े दस में से साढ़े आठ मिलियन डॉलर एम्बर हर्ड को देने हैं, जबकि उनकी कुल संपत्ति आठ मिलियन डॉलर है। इस आठ मिलियन डॉलर को वो अपनी पूरी जमा पूंजी बेच कर दे सकती हैं। दूसरा तरीका ये है कि वो अपने काम के जो भी कॉन्ट्रैक्ट हैं उनके साथ वो कर सकती हैं कि मेरे पास अभी पैसा नहीं है, जो पैसा आएगा वो काम करेंगी, उसमें से वो सारा पैसा जॉनी डेप के पास जाएगा। तीसरा एक तरीका ये है कि वो अपने आप को दिवालिया घोषित कर सकते हैं कि उनके पास कोई रकम नहीं है, वो दिवालिया हो चुकी हैं, और ऐसी स्थिति में भी उनको साढ़े तीन लाख डॉलर का जो फाइन है वो देना ही पड़ेगा। इसके अलावा एम्बर हर्ड के लिए सबसे राहत की बात ये हो सकती है कि जॉनी डेप ये कहते हैं कि उनको पैसा नहीं चाहिए। अगर ऐसा होता है, हालांकि इसकी उम्मीद कम है, लेकिन जॉनी डेप ये कह सकते हैं कि उन्होंने ये केस पैसे के लिए नहीं किया था और उनको पैसा नहीं चाहिए, और वो एम्बर हर्ड को रकम देने से मना कर सकते हैं कि उनको पैसे की ज़रूरत नहीं है। ऐसा एक एंगल भी हो सकता है। कुल मिलाकर जॉनी डेप ने यह कहा कि वो अपना नाम क्लियर करना चाहते हैं, उन्होंने कर लिया। इंटरनेट पर बहुत सारे मीम, बहुत सारी ट्रोलिंग, बहुत सारी एम्बर हर्ड की ट्रोलिंग इस बात पे हो रही है कि डोमेस्टिक वायलेंस के जितना केसेस औरतें करती हैं वो झूठे होते हैं। हम इस बात से इत्तेफाक नहीं करते। पीड़ित और पीड़ा देने वाले दोनों को जेंडर के आधार पर बांटना गलत है। जिस तरह से एम्बर हर्ड को लग रहा था कि you Johnny Depp tell the world you are victim of domestic abuse की जॉनी डेप एक पुरुष होकर कैसे दुनिया को बता पाएंगे कि उनके साथ डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, वो गलत साबित हुआ। हालांकि एम्बर हर्ड अभी भी ये कह रहे हैं कि उनकी फ्रीडम ऑफ स्पीच का उल्लंघन हुआ है, उनकी फ्रीडम ऑफ स्पीच हो गई है, लेकिन किसी को झूठे मामले में फंसाना फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं होती है। इसी तरह से जॉनी डेप के जो प्रशंसक हैं, हम कहेंगे कि जॉनी डेप जीत गए और उन्होंने बड़ा एग्जाम्पल सेट किया है दुनिया के सामने कि किस तरह से वो अपने लिए स्टैंड ले सकते हैं और गलत चार्जेस से सामने आ सकते, निकल कर बाहर आ सकते हैं। तो इसी बीच में याद रखिए, जेंडर का अब्यूज़ के साथ कोई लेना देना नहीं है, ये कोई भी कर सकता है, कोई भी अपराधी हो सकता है। तो ये जो तर्क है कि क्योंकि एक महिला आरोप लगा रही है तो उसके सारे आरोप सही मान लिए जाएं, और ये जो तर्क है कि क्योंकि एक महिला आरोप जो लगा रही है तो इसके सारे आरोप झूठे हैं, ये दोनों बातें गलत हैं, दोनों बातें नहीं मानी जानी चाहिए। आप देखते रहिए Indian Popular Code और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए आप जॉनी डेप के फेवर में आए इस जजमेंट से सहमत हैं या नहीं है। धन्यवाद।